Keywords SEO में वो पहला बुनियादी स्टेप है जो seo की बुनियाद बनता है, और अगर ये स्टेप गलत हो जाए इसके बाद सारी seo गलत हो सकती है। इस वीडियो में हम जानेंगे कि कीवर्ड्स क्या होते हैं और उसको हम कैसे रिसर्च करते हैं। तो स्टूडेंट, जब आप गूगल पे कुछ सर्च करते हैं तो आप कुछ ना कुछ लिख के सर्च करते हैं, और वो जो वर्ड्स आप लिखते हैं असल में उन्हीं वर्ड्स को कीवर्ड्स कहते हैं। कीवर्ड्स कोई एक डिफरेंट टर्म नहीं है, ये टर्म सिर्फ seo के लिए यूज़ की जाती है। आसान लफ्ज़ों में कीवर्ड्स वही अल्फाज हैं जो गूगल में लिख के सर्च किए जाते हैं। तो कीवर्ड्स की असल में जो बुनियाद है वो इस तरह से पड़ी कि चूँकि ये वर्ड्स किसी ना किसी तरह से गूगल के डेटाबेस में जाकर कोई ना कोई सर्च लेकर आते हैं, तो इन लफ्ज़ों को की का नाम दिया गया, मतलब कि ये एक वो चाबी है जो आपके किसी डेटाबेस में जाके एक ताला खोलती है और वो आपको इन्फॉर्मेशन लेकर आती है। तो इसको कॉम्प्लिकेट करने की बजाय आसान लफ्ज़ों में इसको हम वर्ड्स भी कह सकते हैं, लेकिन कीवर्ड्स अमूमन seo में यूज़ होता है। इस कीवर्ड्स को एक और तरीके से भी लोग पहचानते हैं, वो है सर्च क्यूरीज। क्यूरीज मतलब कि सवालात, वो सवालात जो आप गूगल सर्च में डालते हैं और सर्च करते हैं वो सर्च क्यूरीज कहलाता है, या सिंपल फॉर्म में उसको आप क्यूरीज भी कह सकते हैं। तो कीवर्ड्स, सर्च क्यूरीज या वर्ड्स, ये सब एक ही चीज़ों के मुख्तलिफ नाम हैं और इनको आप किसी भी तरह से पहचान सकते हैं। हम इस कोर्स में इसको कीवर्ड्स ही बोलेंगे ताकि आपको आसानी रहे इसको समझने में। तो गूगल ये वर्ड्स कैसे रिटेन करता है? गूगल हर मुल्क में एक डिफरेंट वर्जन चलाता है। फॉर एग्जांपल, Pakistan में गूगल का वर्जन google.com.pk है, जैसे कि आप देख सकते हैं। जब भी आप google.com किसी भी मुल्क से सर्च करते हैं, गूगल आपको ऑटोमेटिकली रीडायरेक्ट करता है उस कंट्री की डोमेन पर, और उस कंट्री की डोमेन पर जाके जब भी आप कोई सर्च क्यूरीज करते हैं, वो सर्च क्यूरीज का डेटाबेस गूगल के पास मेंटेन्ड होता है। अब ये गूगल ये डेटाबेस लोगों को सप्लाई कर सकता है बाद में कि आप इसको रिसर्च कर लें और रिसर्च करके अपनी वेबसाइट बेहतर कर लें। ये वो डेटा है जो हमें seo करने में मदद देता है, और ये वही डेटा है जो एक्चुअली seo प्रोफेशनल्स को हेल्प करता है कि अपनी वेबसाइट पे वो क्या डालेंगे, किस तरह से डालेंगे और कैसे वो आप गूगल के ऊपर बेहतर तरीके से आ सकते हैं।
कीवर्ड्स की अहमियत क्या है? जैसे कि मैंने पहले बताया कि कीवर्ड्स सबसे अहमियत के हामिल हैं, क्योंकि अगर ये बुनियादी स्टेप गलत हो गया तो इसके बाद सारी चीज़ें गलत हो सकती हैं। इसकी अहमियत ये है कि जब आप कोई सर्च करते हैं तो आप यकीनन किसी नीड या वांट के तहत सर्च करते हैं। ये नीड या वांट हमने पहले ज़िक्र किया, जिसको आप इंटेंट भी कहते हैं। जब कस्टमर कोई चीज़ सर्च करता है, वो एक सोच के साथ आता है, वो एक चीज़ चाहता है कि वो उसको मिल जाए, और वो चाहत हमने आइडेंटिफाई करनी होती है। और अगर हमें ये पता चल जाए कि वो क्या चाह रहा है, तो हम उसको अपने बिज़नेस के साथ लिंक करके हम प्रॉपरली अपना कंटेंट ऑप्टिमाइज़ कर सकते हैं। और यही वजह है कि seo इतनी सक्सेसफुल है, क्योंकि इससे हमें काफ़ी बेनिफिट हो सकता है कि जो लोग चाह रहे हैं उनको वो मिल जाए। और ये आइडियल सिनेरियो होता है कि वो हो सकता है कि अगर उनको वो मिल जाए जो वो ढूंढ रहे हैं, तो वो वहाँ से सेल भी करके जाएँ। इसकी एग्जांपल्स मैं आपको देता हूँ। फॉर एग्जांपल, आपको अगर मोबाइल फ़ोन चाहिए तो आप गूगल पे क्या सर्च करेंगे? आप गूगल पे जाएंगे और जाके लिखेंगे मोबाइल फ़ोन्स। तो ये मोबाइल फ़ोन्स बेसिकली एक कीवर्ड के तौर पे गूगल के डेटाबेस में सेव हो गया, और गूगल को ये पता है कि Pakistan में आज उस्मान ने या आपने एक दफ़ा मोबाइल फ़ोन सर्च किया। अब हमें ये पता है कि गूगल हर जगह से एक्सेस हो रहा है और बहुत ल-, बहुत सारे लोग इस पर बहुत सारी चीज़ें सर्च कर रहे हैं। सो ये गूगल का ये डेटाबेस ये चीज़ों की गिनती करके रखता है कि कौन सा वर्ड किस मुल्क से कितनी दफ़ा सर्च हो रहा है। तो इसी को कीवर्ड कहते हैं, जो बाद में रिसर्च हो सकती है, और हम इन चीज़ों के बारे में इसी, अ, अगले टॉपिक्स में बात करेंगे। तो एक वर्ड था मोबाइल, अ, फ़ोन्स। इसी के साथ अगर आप लिखें मोबाइल फ़ोन्स इन लाहौर या mobile phones, uh, with cheap prices या लेटेस्ट मोबाइल फ़ोन्स या मोबाइल फ़ोन्स अंडर 20,000, ये सारे वो वर्ड्स हैं या वो क्यूरीज हैं जो आप गूगल में जाके सर्च करेंगे और आप अपना रिज़ल्ट निकालना चाहेंगे। ये सब वर्ड्स हमारे लिए, यानी कि SEO के लिए, SEO प्रोफेशनल्स के लिए ये वर्ड्स बेसिकली कीवर्ड्स कहलाते हैं। और इसी को हम मज़ीद डिस्कस करेंगे कि ये कीवर्ड्स कैसे रिसर्च किए जाते हैं और ये क्यों इम्पोर्टेंट हैं।